नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं द MoraL education. आज हम पटवारी से संबंधित सामान्य हिंदी के क्वेश्चनों को देखेंगे। एक से वन से लेकर ट्वेंटी फाइव, एक से पच्चीस तक जो विज्ञान आपका समूह है पटवारी में, उसकी एक वीडियो बनी है, आप चाहें तो हमारे चैनल पर देख सकते हैं। प्रश्न क्रमांक 26 को देखते हैं। प्रश्न क्रमांक 26 में दिया गया है संज्ञा, सर्वनाम, विशेष, विशेषण और क्रिया डैश शब्दों के भेद हैं। ए अविकारी, विकारी, ठीक है, तद्भव और तत्सम। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका बी, विकारी शब्द। जो शब्द लिंग, वचन, कारण आदि से विकृत हो जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? विकारी शब्द कहते हैं। बी सही आंसर। प्रश्न क्रमांक 27, जो संस्कृत शब्द समय के साथ परिवर्तित होकर हिंदी में आ जाते हैं वे कहलाते हैं तत्सम, तद्भव, देशिज या फिर विदेशी। इन्हें कहते हैं तद्भव। बी सही आंसर, तद्भव शब्द कहते हैं। प्रश्न क्रमांक 28 है, उतरना क्रिया शब्द से बनी भाववाचक संज्ञा है। उतार, बी है उतरना, सी है उतराई या फिर डी है उत्तर। इसका उत्तर हो जाएगा बी सही, उतरना। प्रश्न क्रमांक 29 है, अंबर का अनेकार्थी होगा। अंबर का अनेकार्थी होगा वस्त्र, फल, किरण या फिर ब्रह्मा। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका किरण। एक मिनट, थोड़ा सा हम सेट कर लेते हैं दूसरा कलर। अब देखने जा रहे हैं प्रश्न क्रमांक 30, निम्नलिखित में से कौन सी रचना जयशंकर प्रसाद की नहीं है? हम बार बार कहते हैं आपको ये देखना है, नहीं है। कौन सी नहीं है? ठीक है ना, आंसू है, आंसू के बाद आपका झरना है, झरना के बाद चंद्रगुप्त है, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा, कुकुरमुत्ता नहीं है। प्रश्न क्रमांक 31 देखते हैं, सोने, सोना का पर्यायवाची निम्न में से कौन सा है? कौन सा है? स्वर्ण, वर्ग, आदित्य या केसी। तो सही आंसर हो जाएगा आपका ए वाला, स्वर्ण। आगे प्रश्न क्रमांक 32, जिसकी पत्नी मर गई हो के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है? वैधव, विधवा, विधुर या फिर सधवा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विधुर। इसका सही आंसर हो जाएगा विधुर, सी सही आंसर। प्रश्न क्रमांक तेईस है, सैन का संधि विच्छेद निम्नलिखित में से कौन सा है? से धन अन्न, राय धन साय होगा यहाँ, साय धन अन्न, ठीक है ना, सहाय धन अन्न, सा धन अन्न। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका से धन अन्न, से प्लस अन्न या ये सही आंसर। प्रश्न क्रमांक चौंतीस है, बहिष्कार का विलोम शब्द निम्न में से कौन सा है? स्वीकार, स्वीकार, ठीक है ना, एक मिनट, बहिष्कृत या फिर सर्वोकृत, या फिर सर्वोकृत। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका प्रश्न क्रमांक स्वी स्वीकार, सॉरी स्वीकार भी सही आंसर हो जाएगा आपका। आगे हम देखते हैं विलोम शब्द होगा। प्रश्न क्रमांक पैंतीस है, अनहूत अनाहूत का विलोम होगा, पहले बता दिया है। ए है आहूत, अहूत, आहूत, विहूत या फिर हूत। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका आहूत, बी सही आंसर, बी द सही आंसर। प्रश्न क्रमांक छत्तीस है, सुकु कुसुम कोमल। प्रश्न क्रमांक छत्तीस है, कुसुम कोमल शब्द में निम्न में से कौन सा समास है? तत्पुरुष समास, द्विगु समास, कर्मधारय या फिर बहुव्रीहि समास है। तो इसमें है आपका कुसुम कोमल में आपका हो जाएगा कर्मधारय समास हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक सैंतीस है, मुंह छिपाना मुहावरे का अर्थ निम्न में से कौन सा है? घबराना, मुंह आंचल से ढकना, लज्जित होना या फिर डरना। इसका सही आंसर हो जाएगा लज्जित होना, मुंह छुपाने। प्रश्न क्रमांक अड़तीस है, संग्रहित का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? संग्रहित, संग्रहति, संग्रहत या फिर संग्रह। इसका सही आंसर हो जाएगा संग्रहित। सॉरी, ऐसा होना चाहिए यहाँ पे, शुद्ध रूप बताइए, ये उत्तर नहीं होगा, ऐसा होगा शुद्ध रूप निम्नलिखित में से कौन सा है, तो आपका ये सही हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक उनतालीस है, आंखें निकाल, आंखें निकाल उड़ जात, क्षण भर उड़ कर आ खात, शिव सब जीव खींच कर कोए, चुभला चुभला कर खात। जैसे आपको इससे समझ में ही आ रहा होगा, आंखें निकाल के उड़ जात, क्षण भर उड़ कर आ जात, सब जीव खींच कर कोए, चुभला चुभला के खात। तो इसके पंक्तियों में कौन सा रस होना चाहिए?
इनकी पंक्तियों में होगा आपका बीभत्स यानी घृणा रस। ठीक है, प्रश्न क्रमांक चालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा अलंकार है? ठीक है ना, गंदी गंध गुलाब को गवई गाहक कौन? अनुप्रास, श्लेष, उपमा या फिर रूपक। तो इसमें है अनुप्रास अलंकार है। प्रश्न क्रमांक इकतालीस, दिए गए शब्द के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्द की पंक्ति को चुनिए। प्रश्न क्रमांक इकतालीस का है, महेश, नरेश, गणेश और फिर देवेश। बी है देवराज, सुरपति, सुरेंद्र या फिर सुरेश। सी है ईश, प्रभु, जगदीश, परमेश्वर, देवेंद्र, गजेंद्र, नरेंद्र या अमरेंद्र। तो इसमें पूछा है दिए गए शब्द के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को चुनना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा देवराज, सुरपति, सुरेंद्र और सुरेश। प्रश्न क्रमांक बयालीस, अधोलिखित वाक्य, सॉरी, प्रश्न क्रमांक बयालीस है, अधोलिखित लिखित वाक्य में रिक्त स्थान की पूर्ति उचित मुहावरे से कीजिए। यदि तुम झूठ बोलोगे तो अपना विश्वास खोने के कारण, इस खाली स्थान में आएगा, ठीक है ना, अक्ल के पीछे, ठीक है, लठ लिए फिरना, एक ही थैले के चट्टे बट्टे बनना, अपने पांव पर आप ही कुल्हाड़ी मारना या किस्मत का रोना। इसका सही आंसर हो जाएगा यदि तुम झूठ बोलोगे तो अपना विश्वास खोने के कारण, सी वाला सही आंसर, अपने पैर पर ही कुल्हाड़ी मारोगे। प्रश्न क्रमांक तैतालीस है, यदि नीचे दिए गए जोड़े में आए विलोम शब्द किसमें हैं? किसमें है, पढ़ के देखते हैं। पढ़ाई लिखाई, सगाई शादी, अमीर गरीब या फिर हरा भरा। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका गरीब और अमीर, सी वाला सही आंसर। प्रश्न क्रमांक चवालीस, सिंह का स्त्रीलिंग होगा सिंहनी, शेरनी, सिंहा या फिर यामिनी। इसका सही आंसर हो जाएगा सिंह का सिंहनी। प्रश्न क्रमांक पैंतालीस, समास के कितने भेद होते हैं? दो, छह, दस या फिर बारह। इसका सही आंसर हो जाएगा छह, बी सही आंसर है बी।
सी और डी। प्रश्न क्रमांक छियालीस, थोड़ा सा इसमें पैराग्राफ है, हम पूरा देख लेते हैं एक बार। निर्देश छियालीस से लेके पचास तक है, ध्यान से पढ़िए, हम पढ़ के सुनाते हैं। इतिहास बताता है कि भारत अनेक प्रकार की प्राकृतिक आपदाओं का शिकार होता रहा है। चक्रवात, बाढ़, भूकंप और सूखा इसमें से प्रमुख आपदाएँ देश के साठ प्रतिशत भूभाग भूभाग विभिन्नता तीव्रता के भूकंप की भूकंप की एक मिनट भूकंप की एक मिनट देखते हैं, ठीक है ना। भूकंप की संभावना वाले क्षेत्र हैं, जबकि चार करोड़ हेक्टेयर से अधिक क्षेत्रों में बाढ़ संभावना बनी रहती है तथा अड़सठ प्रतिशत क्षेत्र में सूखे की आशंका मंडराती रहती है। इसके न केवल हजारों जीवन की क्षति होती है, बल्कि भारी मात्रा में निजी, सामुदायिक और सार्वजनिक परिसंपत्तियों को क्षति पहुँचती है। यद्यपि वैज्ञानिकों की भौतिक भौतिक रूप से देश देश में भारी प्रगति हुई है, लेकिन आपदाओं के कारण जन धन की क्षति के कारण जन धन की क्षति में कमी होने, एक मिनट रुकना, पेन में तो कुछ प्रॉब्लम हो रही, क्षति में कमी आई नहीं दिखाई देती। भारत सरकार ने अपने आपदा प्रबंधन दृष्टिकोण में आमूल परिवर्तन किया है। यह नीति अब केवल राहत पहुँचाने तक सीमित नहीं है, बल्कि आपदाओं से निपटने की तैयारियाँ, इनके शमन और बचाव और ज़्यादा जोर दिया जा रहा है। दृष्टिकोण में यह परिवर्तन इन धाराओं के फलस्वरूप आया है कि विकास प्रक्रिया में जब तक आपदा शमन को उचित स्थान नहीं दिया जाता, विकास की क्रियाएँ लंबे समय तक जारी नहीं की जाती। सरकार के नए दृष्टिकोण नए दृष्टिकोण का एक महत्वपूर्ण पहलू यह भी है कि आपदा शमन के समय विकास के विकास से संबंधित सभी क्षेत्रों में अपनाए जाने जाना चाहिए। आपदा प्रबंधन की नीतिगत ढांचे में एक महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि निर्धन और वंचित लोग ही प्राकृतिक आपदाओं से अधिक प्रभावित होते हैं। आपदा प्रबंधन एक बहुआयामी क्षेत्र है, जिसमें मौसम पूर्वानुसार पूर्वानुमान, चेतावनी, बचाव, राहत, पुनर्निर्माण और पुनर्वास शामिल हैं। प्रशासन, वैज्ञानिक, योजनाकार और स्वयंसेवक और समुदाय सभी इस बहुआयामी प्रयास में हाथ बटाते हैं। इसकी भूमिका और गतिविधियाँ आपदा के पहले, आपदा के दौरान और आपदा के बाद महत्वपूर्ण होती हैं। ये सभी गतिविधियाँ एक दूसरे के पूरक और सहायक होती हैं और इसलिए इन गतिविधियों में समन्वय नितांत आवश्यक हो जाता है। अब इस पैरा के बाद हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक छियालीस, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन सत्य नहीं है? नहीं पूछ रहे, नहीं का हम आपसे कहते हैं बार बार आपको ध्यान रखना है। तो प्रश्न क्रमांक ठीक है ना, डी सही नहीं है। प्राकृतिक आपदाओं के कारण जन धन की क्षति में कमी आई है। प्रश्न क्रमांक सैतालीस है, जस्ट मिनट, प्रश्न क्रमांक सैतालीस है आपका, सम्यक का अर्थ होता है। सम्यक का क्या अर्थ होता है? ठीक है ना, सामंजस्य, समान, समानता या फिर मिलावटी। तो इसका हो जाएगा सामान्य जस, सामान्य जस ये सही आंसर। प्रश्न क्रमांक अड़तालीस है, आपदा शमन के उपाय विकास के संबंधित कार्य किए क्षेत्र में अपनाए जाने चाहिए। जो आपदा शमन के जो उपाय हैं वो विकास के किस संबंधित क्षेत्र में अपनाने चाहिए? विज्ञान के क्षेत्र में, आर्थिक क्षेत्र में, राजनीतिक क्षेत्र में या फिर उपयुक्त सभी क्षेत्रों में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी वाला, उपयुक्त सभी क्षेत्रों में अपनाना चाहिए। प्रश्न क्रमांक उनचास है, भारत सरकार ने अपने आपदा प्रबंधन दृष्टिकोण में आमूल परिवर्तन क्यों किया है? ठीक है ना, क्योंकि इसका उद्देश्य केवल राहत पहुंचाना है, क्योंकि आपदा से जन धन को क्षति में कमी आई है। आपदा प्रबंधन की जिम्मेदारियाँ राज्य सरकार की हैं, क्योंकि विकास प्रक्रिया में आपदा शमन को उचित स्थान दिया जाना आवश्यक हो जाता है। इसका सही आंसर हो जाएगा डी वाला, क्योंकि विकास प्रक्रिया में आपदा शमन को उचित स्थान दिया जाना आवश्यक है। प्रश्न क्रमांक पचास है, प्रस्तुत गद्यांश का सर्वाधिक उपयुक्त शीर्षक निम्नलिखित में से क्या होगा?
प्राकृतिक आपदा होगा, आपदा प्रबंधन होगा, मौसम पूर्वानुमान होगा या फिर विकास प्रक्रिया होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपदा प्रबंधन शीर्षक होगा, बी सही आंसर है, ठीक है ना। पटवारी से संबंधित ये थी हिंदी की क्लास, ठीक है ना। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching video.